नमस्कार, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे देशी चने की बेहतरीन किस्म फुले विक्रम के बारे में। आज के समय में जहां फसल कटाई के लिए मजदूरों का मिलना मुश्किल हो रहा है एवं सभी के पास समय का अभाव होता जा रहा है, इसी बात को ध्यान में रखते हुए वर्ष 2016 में महात्मा फुले कृषि विद्यापीठ द्वारा फुले विक्रम किस्म को संशोधित किया गया था। यह विद्यापीठ राहुरी महाराष्ट्र में स्थित है। राहुरी से निकली यह किस्म सेमी इरेक्ट कंडीशन में ढाई से साढ़े तीन फुट तक की ऊंचाई में बढ़ती है और इसकी पहली फली की ऊंचाई मिट्टी की सतह से लगभग 30 सेंटीमीटर ऊपर रहती है, जो मशीन से कटाई के लिए पर्याप्त जमीन की निकासी प्रदान करती है, जिस वजह से हार्वेस्टर चलाने में आसानी होती है। इसके एक पौधे में 16 से 20 शाखाएं देखने को मिलती है, जिसमें डेढ़ सौ से लेकर 200 घेंटी बनती है। अधिकतर दो दाने वाली घेंटियां देखने मिलती है। साथ ही इसके मध्यम आकार के हल्के पीलापन लिए भूरे बीज होते हैं। यह फसल 105 से 110 दिन में पककर तैयार हो जाती है, जिसका उत्पादन 12 से 16 क्विंटल प्रति एकड़ तक देखा गया है। कृषि विद्यापीठ का कहना है कि इसमें उकटा की समस्या कम देखने को मिलती है। बेहतर उत्पादन के लिए आप 25 से 30 किलो प्रति एकड़ के बीज दर से इसकी बुआई कर सकते हैं। इसका सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में मिला है। महाराष्ट्र राज्य के एक किसान श्री चंद्रकांत अंबादासराव देशमुख, जिन्होंने अपनी उपज से चौंतीस लाख रुपए की कमाई दर्ज की, उनका कहना है कि मैंने 20 हेक्टेयर में फुले विक्रम की खेती की और उस दौरान 12 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से साठ टन फसल पैदा की। उपज को बीज के रूप में सत्तर हजार रुपये प्रति टन पर बेचा गया था। राज्य के दो अन्य किसानों श्री ताकालिमिया और श्री राजेंद्र पटेल ने भी कहा कि उन्होंने इस किस्म से उच्च पैदावार हासिल की है। मध्य भारत में भी यह फसल अपना जलवा बिखेरती हुई नजर आई, जहां सीहोर, विदिशा, उज्जैन, धार, खंडवा एवं बुरहानपुर आदि इलाकों में इसकी उपज तेरह से लेकर सोलह क्विंटल तक प्राप्त हुई। महाराष्ट्र में फुले विक्रम किस्म ने सिंचित और समय पर बोई गई परिस्थितियों में लोकप्रिय किस्मों विजय, विशाल, दिग्विजय, जेजी सोलह, जाकी बानवे अठारह और बीडीएनजी सात सौ संतानवे की तुलना में दस से बाईस प्रतिशत अधिक उपज दर्ज की और विजय, विशाल की तुलना में सत्रह से लेकर इकतीस प्रतिशत अधिक उपज दर्ज की। देर से बोई गई परिस्थितियों में भी फुले विक्रम, विजय, विशाल और दिग्विजय की तुलना में अधिक उपज प्रदान करती है। महाराष्ट्र में जहां विक्रम को पहली बार 2017 में जारी किया गया था, तब से ही मशीन से कटाई योग्य किस्मों की खेती बढ़ रही है। 2017 से 18 में राज्य में चने की औसत उत्पादकता मात्र आठ सौ बानवे किलोग्राम प्रति हेक्टेयर थी, जिसके परिणामस्वरूप 2 मिलियन हेक्टेयर में मात्र 1.84 मिलियन टन का कुल उत्पादन हुआ।
जबकि विक्रम की खेती करने वाले किसानों ने प्रति हेक्टेयर तीन से चार टन के बीच उपज की सूचना दी है। विक्रम को इक्रिसेट की ब्रीडिंग लाइन आईसीसीवी शून्य आठ एक शून्य आठ से महात्मा फुले कृषि विद्यापीठ के doctor N S Kute, doctor S R Gadakh और श्री एल बी महासे सहित वैज्ञानिकों की एक टीम द्वारा विकसित किया गया था। इस वर्ष भी फुले विक्रम से इसी तरह के उत्पादन की उम्मीद जताई जा रही है।